शारुक खान की डंकी का ट्वेलर रिलीस कर दिया गया है और इस ट्रेलर विडियो में बादशा का चाम देख लोगों की सासे थम गई है जिसके पीछे की वच्छा है एक ही फिल्म में शारुक के चार डिफरेंट अफ्तार जिससे देखर जनता हक की बकी रह गई है ट्वेलर के रिलीस होने से पहले हमने आपको अपनी पिछली विडियो में डंकी में शारुक के लुक को लेकर जानकारी दी थी जिसमें हमने आपको बताया था कि डंकी में शारुक तीन से चार लुक को पोर्ट्रे करने वाले हैं और ट्वेलर आते ही चारों लुक भी सामने आ गए हैं जो इस समय पूरे इंटरनेट पर ट्वेंट हो रहे हैं हाला कि इन सभी लुक्स के पीछे की अलग-अलग कहानी हैं जिसको हम अपनी इस वीडियो के जरी आपको डीटेल में बताएंगे तो चलिए फिर शुरू करते हैं टीजर की शुरुआत ही शारुख खान के क्लीन शेव वाले लुक से होती हैं जब वो पंजाब के एक गाउं आते हैं इस दौरान उन्हें यंग दिखाया गया है और ये शारुख की स्टार्टिंग की जर्णी डिपिक्ट करती हैं इसी दौरान शारुख तापसी, बुमनिरा पठाणी और विकी कोशल बाकी सब लोगों से मिलते हैं और यहीं से जर्णी शुरू होती है शारुख इस लुक में एक दम हैंसम लग रहे हैं ट्रेलर में एक पॉइंट पर शारुख खान का रफ लुक भी दिखाया गया है जो बिलकुल रॉक लुक जैसा लग रहा है यह लुक शारुख तब केरी करेंगे जब वो अपने लंडन जाने की जर्णी को इलीगल तरीके से शुरू करेंगे इस दौरान शारुख पठानी लिवास में भी दिखाय देने वाले हैं और उनका लुक बिलकुल जंगली लग रहा है जैसे ही शारुख लंडन पहुंचने वाले होंगे वैसे ही उनके लुक में एक बार फिर से मॉडिफिकेशन की जाएगी जो की हमें ट्वेलर में भी देखने को मिल रही है इस दोरान शारुख ने अपनी बीट कट वाली है और बाल भी सेट करवा रखे हैं वो काफी सीरियस मूड में नजर आ रहे हैं और आखों में गुसा भी दिखाय दे रहा है ये लुक एकदम सिटी लुक जैसा लग रहा है यानी शहर के हिसाब से ट्रेलर के आखिर में शारुख बूरे लुक को एड़ाप्ट करते हुए दिखाय देते हैं उनकी उम्र पचास से पचपन की नजर आती है ये लुक शारुख तब लेंगे जब उनकी कहानी पूरी हो चुकी होगी और वो अपनी स्टोरी को सब के सामने रखते नजर सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवुड को और येस डोंट फोगेट तो प्रेस देल आइकन ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इन्फोरमेशन आप बिलकुल भी मिसना कर पाएं